नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आपका Electrical Engineering इन हिंदी में आज की इस वीडियो में हम दोग देखने वाले हैं Magnetism Magnetism को हिंदी में चुम्बक कत बोलते हैं तो चलिए फ्रेंट सुरू करते हैं चुम्बक के द्वारा अल्प मात्रा में प्रतिकर्शित होने वाला पदार्च कहलाता है चुम्बक के द्वारा अल्प मात्रा में प्रतिकर्शित होने वाला पदार्च कहलाता है चुम्बकी, डाया चुम्बकी, पैरा चुम्बकी और फेरो चुम्बकी तो देखिए अल्प मात्रा में प्रतिकर्शित होने वाला पदार्श जो होता है वो होता है डाया मेगनेटिक उसको बोलते हैं और चुम्बक से जो है वो बहुत अधिक आकर्सित होता है उसको बोलते हैं फैरो मेगनेटिक और चुम्बक से जो है कम आकर्सित होता है उसको ब पैरा मेगनेटिक और कम प्रतिकरशित होता है तो उसको बोलते हैं डाया मेगनेटिक ठीक है छड़ चुम्बक के चारों और पैदा हुई चुम्बकी अबल रेखाओं की दिशा होती है छड़ चुम्बक इसको इंगलिस में बार मेगनेट बोलते हैं इसमें पैदा होने वाल रेखा होएं जो होता है उसका direction पूछ रखा है magnetic line of force इसका direction पूछा है तो देखिए इसका direction क्या होता है छड़ चुम्बक में एक N होता है North Pole और एक होता है South ठीक है बाहर की तरफ देखा जाए तो जो line of force होते हैं यानि magnetic line होती है वो North Pole से निकल कर South Pole में ठीक है आती है और मेगनेट के अंदर जो है वो South से निकल कर नार्थ की तरफ जाती है फीगर में युद ठोड़ा सा क्या हो गया है ठीक है तो इसका answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तरिय ध्रूव से दच्षडिय ध्रूव की ओर यानि North Pole से निकल करके South Pole की ओर ठीक है ऐसा direction होता है बार Magnet में Magnetic Line का ठीक है और Magnetic Line of Force इसी को बोलते हैं हम Flux ठीक है ये भी आपको बात ध्यान में रखना है जिस पदार्ज की धारण सक्ती यानि Retentivity उच्च होती है वह Dash बनाने के लिए उप्यूक्त होता है किसी भी पदार्ज का किसी भी Material का अगर Retentivity High है तो उसका उप्योग किसके लिए यो होगा अस्थाई चुमबग बनाने के लिए बिद्दु चुमबग बनाने के लिए और अस्थाई चुमबग बनाने के लिए अस्थाई एवं अस्थाई दोनों परकार के चुम्बक बनाने के लिए तो फ्रेंट्स अगर किसी भी material का retentivity high है ठीक है तो उसका जो उपियोग होता है उसका होता है अस्थाई चुम्बक बनाने के लिए जैसे माली जे ऐलनीको है ऐलनीको का retentivity जो है वो अधिक होता है इसलिए उसको जो है permanent magnet बनाने के लिए यूज किया जाता है चुम्बक कत्यों की sealing या screening के लिए परयोग किया जाने वाला पदार्थ है ठीक है चुम्बक कत्यों की sealing और screening क्या होती है कोई भी अगर माली जे device है एमीटर हुआ बोल्ट मीटर हुआ वो जनरली जो है magnetic effect पर ठीक है आधारित होता है चुकि अगर माली जे उसको हम माली जे उससे हम current या voltage major करते हैं अगर वो magnetic effect पर आधारित है तो आसपास माली जे अगर चुम्बक है या कोई magnetic field है तो उससे उसका जो operation है वो क्या हो जाएगा change हो जाएगा इस वज़ा से जो भी डिवाइस है उसको हम लोग क्या करते हैं उसको cover में एक तरह से समझ लीजे बंद करके रख देते हैं ताकि उस पे बाहर का जो है प्रतिरोज के अनुरूप डैस कारिरत होता है पर्मियेंस रिलक्टेंस इंपिडेंस कंड़क्टेंस तो देखिए electrical circuit होता है और एक होता है magnetic circuit ठीक है तो electric circuit में जो current का पोस करता है उसको बोलते हैं resistance और magnetic circuit में जो flux का पोस करता है वो क्या कहलाता है reluctance कहलाता है तो इसमें पूछा है चुम्बकी परिपत में प्रतिरोज के अनुरूप क्या कारे करता है तो प्रतिरोज के अनुरूप जो है यानि उसके analogus जो होता है वो क्या होता है magnetic circuit मे reluctance होता है इसी तरह electric circuit मे conductance होता है और magnetic circuit में permeance होता है चीजरgoing Doncood current flow करता है magnetic circuit में flux flow करता है electric circuit में जो voltage होता है उसको EMF बुलते है electromagnetic force और यह जो होता है I into R के बराबर होता है اور magnetic circuit में इसको बोलते है MMF magneto-motive force और यह N into I होता है N क्या है number of turns है flux घनत का SI मात्रक है flux घनत flux घनत तो मतलब B flux density और इसका जो फार्मूला होता है phi upon A होता है phi मतलब flux और A मतलब area flux का मात्रक होता है वेबर और area का मात्रक होता है meter square तो इसका answer जो हो जाएगा flux density का मात्रक वेबर पर meter square अब देखिए flux का मत्रक होता है वेबर और ये होता है SI मत्रक होता है और CGS में flux का मत्रक होता है Maxwell और 1 Veyber is equal to 10 to the power 8 Maxwell होता है ठीक है? और flux density की बात करें तो flux density का SI मत्रक जो होता है वो होता है वेबर पर meter square या इसी को हम tesla भी बोलते हैं और एक टेसला बराबर होता है 10 to the power 4 गौस और गौस जो है flux density का cgs में unit है निमनलिखित में से कौन शा द्रव अनुचुम्बकिय पदार्थ है यानि liquid paramagnetic material है लोहा, काच, aluminium, nickel तो देखिए लोहा और nickel ये जो हैं ferromagnetic material है, aluminium हुआ, काच हुआ, ये क्या है paramagnetic material है लेकिन उसने पूछा है liquid paramagnetic चुकि ये काच जो होता है वो liquid form में होता है ठीक है उसको बाद में हम उसको सेब देकर काच बनाते है ठीक है जनरली वो liquid form में उसको होता है ठीक है तो इस वज़े से इसका जो आंसर होगा liquid paramagnetic material का वो होगा काच और देख लीजे, ferromagnetic material जनरली क्या होते है iron है, nickel है, cobalt, ये जो है ferromagnetic material होते है यानि ये magnet से बहुत ज़्यादा attract होते है paramagnetic material क्या है, platinum, aluminium, oxygen ये जो है magnet से बहुत कम attract होते है और diamagnetic material क्या है, diamagnetic material carbon, copper, water, plastic ये सब क्या है, diamagnetic material है और ये जो है magnet से, ठीक है, कम ripple होते है बैदुतिय, युक्तियों में से एक बिद्दु चुम्बक से उत्पन flux को परिवर्तित करने का सबसे आसान तरीका है ठीक है, अगर माली जी कोई electric device है, और उससे जो electromagnet से उत्पन जो flux है उसको change हम करना चाते हैं, तो उसका सबसे आसान method क्या है, सबसे simple method क्या है कुंडली के लपेटो की संख्या को बढ़ा, घटा कर, अनेक tapings, युक्त उतेजक कुंडली का प्रियोग कर उतेजक कुंडली में प्रवावी धारा का मान परिवर्तित कर, उतेजक कुंडली की क्रोड की इस्थिती परिवर्तित कर तो देखिए friends, flux जो होता है, flux का formula होता है ni by s, s यहां क्या है, s को बोलते है reluctance, जैसे electric circuit में resistance होता है, उसी तरह magnetic circuit में reluctance होता है, ठीक है, चुकि माली जे अगर हमारा coil बन गया है, तो उसमें हम ना current change, ना उसमें number of turns change कर सकते हैं, और ना ही उसका reluctance change कर सकते हैं, चुकि माली जे coil बन गया है, तो उसका जो reluctance होगा, वो होगा, ठीक है, उसमें number of turns भी होगा, तो आसान तरीका क्या है, उसमें हम current को परिवर्तित कर दें, तो हमारा flux change हो जाएगा, ठीक है, त flux को change करने का सबसे आसान तरीका क्या है, current को हम change कर दें, ठीक है, पैरा magnetic material की relative permeability का मान, ठीक है, क्या होता है, इकाई से कुछ कम होता है, इकाई होता है, इकाई से कुछ अधिक होता है, इकाई से बहुत अधिक होता है, तो देखिए friends, relative permeability हमने दे रखा है, तो देखिए, फेरोमेulी मैणियमधियरील का रिलेट्व पर्मी विल् granular होता है मियू र एकसे बहुत अधिक होता है और और hetपनप्रामेग्नेटिक का एकसे थोड़ा अधिक होता है कौन सा पदार्थ अस्थाई चुम्बक बनाने के लिए उप्यूक्त है कार्बन इस्टील एलनीको एलको नेक्स यह सभी यानि पर्मानेंट मैगनेट बनाने के लिए कौन सा इसमें माटीरियल उप्यूक्ट है तो हमने पहले ही बताया है एल निको और कार्बन इस्टील एलको नेक्स इस से भी जो है पर्मनेंट मैंगनेट बनाने के लिए रेटनटीवीटी जो है वह हाई होनी चाहिए तो फ्रेंड्स आज के लिए अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प् झाल झाल